Hey guys, welcome back to Mystery of Crypto. I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। At time of making this video bitcoin का प्राइस ऑलमोस्ट 46,000 डॉलर चल रहा है और इस वीडियो के अंदर हम मेजरली दो चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो bitcoin etf अप्रूवल, जिसकी डेट वेडनेसडे थी, यानी कि आज क्या bitcoin etf अप्रूव हो सकता है और जिसका हम वेट कर रहे थे कि एसईसी के अकाउंट से हमें जल्दी ETF अप्रूवल की न्यूज़ देखने को मिलेगी, वो ऑलरेडी पोस्ट हो गई थी कल रात, बट वो फेक न्यूज़ थी। उसके बारे में डिस्कस करेंगे क्यों हुआ, कब तक हमें अप्रूवल देखने को मिल सकती है, अप्रूव होता है तो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं मार्केट से। सेकेंडली, जो कि इंडिया में फॉरेन एक्सचेंजेस, मेजर एक्सचेंजेस है जैसे कि binance, kucoin, उनके बैन होने की बात चल रही है, तो क्या आपको अपना फंड निकालना चाहिए, क्या आपको सेफ्टी मेजर्स रखने चाहिए, यहाँ पे हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो इस वीडियो को अभी के अभी आप लाइक करके आगे देख सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें एसईसी के बारे में, तो इतने टाइम से हम सब लोग वेट कर रहे थे कि ETF अप्रूवल की न्यूज़ आएगी, bitcoin स्पॉट ETF अप्रूवल की। तो कल एसईसी के अकाउंट से एक ट्वीट पोस्ट हुआ जिसमें बताया गया था कि एसईसी ने सभी जो है स्पॉट ETF को अप्रूव कर दिया, जिसके बाद bitcoin का प्राइस सडनली 48,000 डॉलर तक चला गया था। बट उसी के कुछ देर के बाद पता लगा कि ये जो है उनका एसईसी का अकाउंट कॉम्प्रोमाइज हो गया है। गैरी गेंसलर ने खुद ने ट्वीट डाला कि एसईसी का अकाउंट कॉम्प्रोमाइज हो गया और जो वो ट्वीट थी वो फेक ट्वीट है और अभी तक एसईसी ने ETF को अप्रूव नहीं किया है। उसके बाद से bitcoin का प्राइस वापस से गिरा और 46,000 डॉलर तक आ गया। तो मेजर यहाँ पे हमें मार्केट में मूव देखने को मिला, बट इतनी मेजर आइडेंटिटी जो कि एसईसी है उसका अकाउंट जो है हैक होना बहुत बड़ी चीज़ है। एंड हमने पहले भी देखा पास्ट के अंदर कि जैसे कॉइन डेस्क या कॉइन टेलीग्राफ के recently black rock ETF approval वाली न्यूज़ आई थी, तो पहले उन्होंने गलती से डाल दिया था और उसके बाद नेक्स्ट डे उन्होंने बोला कि हाँ ये सच में न्यूज़ हुई है। तो यहाँ पे ये सिनेरियो भी बन सकता है कि हो सकता है एसईसी उसको कल पोस्ट करना चाहती हो, यानी कि आज वेडनेसडे को पोस्ट करना चाहती हो कि एक्चुअल में bitcoin स्पॉट ETF अप्रूव हो गया और उन्होंने गलती से कर दिया और यहाँ पे जो है एक्चुअल में अकाउंट हैक हो गया। अब दोनों के सिनेरियो में क्या हमें एक्सपेक्टेशन मार्केट से देखने को मिल सकती है कि इनकेस अगर bitcoin स्पॉट ETF अप्रूव होती है तो हम इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bitcoin का प्राइस 50,000 डॉलर प्लस भी चला जाएगा। और यहाँ पे अगर bitcoin की स्पॉट ETF रिजेक्ट होती है, क्योंकि आज डेडलाइन है वेडनेसडे को, यानी कि नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर हमें एसईसी की तरफ से ऑलमोस्ट डिसीजन मिल जाना चाहिए कि अगर वो आर्क 21 की bitcoin स्पॉट ETF को अप्रूव करते हैं, अगर या फिर वो उसको रिजेक्ट कर सकते हैं या फिर उसको डिले कर सकते हैं कि आपकी ये ये जो है कॉम्प्लायंस नहीं है, आप इसको आने वाले टाइम में नेक्स्ट इसको रिन्यू करके लाओ, तब हम इसको अप्रूवल का देख सकते हैं। तो आज की डेडलाइन है, लेट्स सी क्या होता है। बट मेरा आपको यही बोलना है, जो मेरा पर्सनली मानना है कि आप मार्केट का इतना वेट मत करो, बड़ी पोजीशंस आपको ओपन नहीं करनी है स्पेसिफिकली इन फ्यूचर्स, क्योंकि आपको यहाँ पे मेजर मैनिपुलेशन देखने को मिल सकती है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा जिन कॉइन्स के अंदर आपका मेजर प्रॉफिट हो चुका है, अच्छा प्रॉफिट हो चुका है, उसमें आप थोड़ा प्रॉफिट बुक करके रखिए एंड वेट करिए कि मार्केट के अंदर क्या सेंटिमेंट देखने को मिलते हैं। ओवरऑल अभी नहीं होता है bitcoin स्पॉट ETF अप्रूव, तो हमें नेक्स्ट मंथ या उसके बाद देखने को मिल सकता है, but what I expect is 2024 के अंदर हमें bitcoin स्पॉट ETF अप्रूव होती हुई दिखेगी।
तो ये थी एसईसी के बारे में न्यूज़ जो कि मेजर लेवल पे अभी के टाइम में चल रही थी। अब सेकंड जो मेजर कंसर्न है मार्केट के अंदर कि क्या इंडिया के अंदर foreign exchanges like Binance, KuCoin ये बैन हो जाएंगे, क्योंकि अभी से दो वीक पहले यहाँ पे न्यूज़ आई थी इंडिया की तरफ से कि यहाँ पे जो फॉरेन एक्सचेंजेस है वो इंडिया के कॉम्प्लायंसेस को फॉलो करे, इंडिया के रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करे CRYPTO से रिगार्डिंग, वरना उनके यूआरएल इंडिया के अंदर बैन कर दिए जाएंगे। और after two weeks already Apple store के अंदर जो है binance ऐप अब अवेलेबल नहीं है। kucoin, MEXC, Huobi या जो भी 9 exchanges को यहाँ पे नोटिस गया था वो जो है ऐप ऐप स्टोर से रिमूव कर दी गई है, लेकिन अभी भी प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, यानी कि एंड्रॉइड के ऊपर अभी भी अवेलेबल है, आईओएस से रिमूव कर दी गई है। तो यहाँ पे ये चांसेस लग रहे हैं कि आने वाले टाइम में हो सकता है एंड्रॉइड से भी रिमूव कर दी जाए। यहाँ पे हमें एक ट्वीट देखने को मिला binance देसी की तरफ से, मतलब ऑफिशियल अकाउंट नहीं है ये, बट इन्होंने बोला कि हम ऑलरेडी रेगुलेटर्स के साथ कॉन्टैक्ट में है और यहाँ पे जो यूजर्स है binance के उनको इफेक्ट नहीं होगा। अब यहाँ पे मेजर क्वेश्चन ये भी है कि क्या जो ऑलरेडी यूजर्स हैं वो एक्सेस कर सकते हैं binance ऐप को? तो येस, अभी तक अगर मैं अपने मोबाइल में यूज़ करूँ तो मैं यूज़ कर सकता हूँ binance के एप्लीकेशन को अगर मेरे मोबाइल में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। लेकिन अगर आप अपने मोबाइल में आपके इंस्टॉल नहीं है या फिर आप डिलीट करके इंस्टॉल करना चाहते हो तो आईओएस के अंदर अभी के टाइम में आप ऐसा नहीं कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे रेगुलेटर्स ने जो है वो आईओएस से ऐप को रिमूव कर दिया है एक्सचेंजेस की। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि आने वाले टाइम में हमें क्या देखने को मेजर लेवल पे मिलेगा, बट यहाँ पे ऑलमोस्ट यही चीज़ हमें देखने को मिल सकती है कि जो भी एक्सचेंजेस है इंटरनेशनल वो इंडिया के रेगुलेशंस को फॉलो करे। मीनवाइल आपको क्या करना है, जब तक आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, पैनिक की सिचुएशन नहीं क्रिएट करनी है आपको, आप आइदर डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस को यूज़ कर सकते हैं। आपने सभी उसके ऊपर वीडियो बना के रखी है कैसे आपको यूनिस्वैप को यूज़ करना है, पैनकेक स्वैप को यूज़ करना है, कैसे आपको ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर अपना अकाउंट बनाना है। बहुत ईजी प्रोसेस है, एक बार आप समझ जाएंगे तो आपको और ज़्यादा मजा आएगा डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस को यूज़ करने में। वहाँ पे आपको कोई केवाईसी करने की ज़रूरत नहीं है, वो बैन भी नहीं हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इंडिया के अंदर जैसे binance को अगर बैन कर देती है गवर्नमेंट तो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस आपके पास अभी भी ऑप्शंस जो है रहेंगे, तो आप उसके ऊपर मूव कर सकते हो। अगर आपके पास मेजर फंड्स हैं, अगर आपके पास बड़ी क्वांटिटी के अंदर फंड्स है तो आप अपने प्राइवेट वॉलेट्स का यूज़ कर कीजिए, हार्डवेयर वॉलेट्स का यूज़ कीजिए, उसके अंदर अपने फंड्स रख सकते हैं। मतलब ऐसा ऐसा नहीं है कि आपको अपना, अगर आपकी मेजर क्वांटिटी के अंदर फंड्स है तो आपको सभी अपना फॉरेन एक्सचेंजेस के ऊपर रखना है। बट ऑल दो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, अगर इनकेस बैन भी करते हैं, इंडिया से रिमूव करते हैं binance, kucoin जैसे एक्सचेंजेस को, तो भी यहाँ पे हमें मौका देंगे कुछ दिनों का कि आपको इतने टाइम टाइम मिलता है इतना आपको, उसके अंदर आप अपने जो CRYPTO है, जो फंड्स है वो विड्रॉ यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये अभी के टाइम में मेजर चीज़ें चल रही है। बाकी मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा धीरे धीरे आप डिसेंट्रलाइज वॉलेट्स यूज़ करना स्टार्ट करें, क्योंकि अगर यहाँ से एंड्रॉइड से भी रिमूव कर दी जाती है और binance ऐप को हम एक्सेस नहीं कर सकते हैं इंडिया के अंदर, तब यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो सकती है, क्योंकि लोगों के ट्रेड्स होंगे, लोगों ने होल्ड किया होगा, तो वो आप अपनी crypto currency अपने प्राइवेट वॉलेट के अंदर अभी के टाइम में मूव कर सकते हैं। बट अभी तक यहाँ पे पैनिक वाली कोई सिचुएशन नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी तक आप प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। Let's see future में हमें क्या देखने को मिलता है, हम आपको अपडेटेड रखेंगे। bitcoin etf अप्रूवल की अभी वेट चल रही है, let's see आज यानी कि वेडनेसडे को यहाँ पे हमें अप्रूवल देखने को मिलती है या नहीं। कुछ भी मेजर चीज़ होगी हम आपको अपडेटेड रखेंगे। आप हमारे Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।